अमीर बनने के लिए पाँच रुपये के सिक्के पर सिंदूर से अपने नाम का पहला अक्षर लिखें। इसके बाद नाम लिखे हिस्से को ऊपर की ओर रखते हुए उसे छत पर पानी की टंकी पर रात भर के लिए रख दें। यदि पानी की टंकी न हो तो छत पर भी रखा जा सकता है। ऐसा करने के बाद अगले दिन माँ लक्ष्मी का आह्वान करते हुए उस सिक्के को लाल कपड़े में लपेटकर अपने पर्स में रख लें। यह सिक्का कभी भी आपके पास पैसों की कमी नहीं होने देगा। धन में वृद्धि पाना चाहते हैं तो जिस जगह पर आप धन रखते हैं वहां चांदी की गोली या चांदी का बना हाथी रख दें। कहते हैं कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है और धन दौलत में बरकत आती है। अगर किसी व्यक्ति की इनकम में बढ़ोतरी नहीं हो रही तो उसके लिए भी लाल किताब का अचूक टोटका लाभदायक साबित होगा। बुधवार को शाम के समय गणेश जी के मंदिर में बुद्ध देव के निमित्त कुछ अन्न का दान करें। ऐसा करने से हमेशा के लिए आपकी किस्मत चमक जाएगी, धनवान बनने के सारे रास्ते खुलने लगते हैं। दीपक से धन वर्षा। आप शनिवार की शाम घर के किसी कोने में कोई यदि सात से आठ लौंग को डालकर दीपक जलाते हैं तो आपके घर में लक्ष्मी आने लगती है। यह उपाय आपके घर से हर प्रकार के नकारात्मक ऊर्जा को भी दूर करता है। यह आपको लगातार सात शनिवार करना है। पूजा के माध्यम से बने अमीर। हमारे देश के लगभग सभी घरों में पूजा अवश्य होती है। यदि आप पूजा करने के नियम में यह एक चीज़ जोड़ लेते हैं तो आपके पैसों से संबंधित परेशानियां दूर होने लगती हैं। आप जब भी पूजा करें तो आरती करते समय अपने दीपक में दो लौंग डाल दें, फिर उसी दीपक से आरती करें। अगर आप दीपक से आरती न करके कपूर से करते हैं तो कपूर में दो फूल वाले लौंग डालकर आरती करें। यह उपाय आपके धन के साथ साथ हर प्रकार की बाधाओं को दूर करता है। अगर आप अपार धन समृद्धि चाहते हैं, आपको पके हुए मिट्टी के घड़े को लाल रंग से रंग कर उसके मुख पर नाड़ा यानी मौली बांधकर तथा उसमें जटायुक्त नारियल रखकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। अचानक धन लाभ की तमन्ना है तो सफ़ेद रंग की ध्वजा पीपल वृक्ष पर लगाना चाहिए। रात को नोट गिनकर ही सोएं। दस, पचास या या सौ के नोट की एक गड्डी बना लें। आप प्रतिदिन सोने से पूर्व उन्हें गिनकर यथायोग्य स्थान पर रखकर सो जाएं। ऐसा कम से कम तैंतालीस दिन तक करें। हर शुक्रवार लाल या सफ़ेद वस्त्र करें धारण। श्री यंत्र देवी लक्ष्मी को अति प्रिय है और आप यदि हर शुक्रवार के दिन श्री यंत्र की पूजा करती हैं तो आपकी आर्थिक दशा काफ़ी हद तक सुधर सकती है। धन की अचानक ही कमी होने लगी है या फिर धन अधिक खर्च होने लगा है तो आपको अपनी तिजोरी में कपूर के टुकड़े के साथ एक गुलाब का फूल भी रखना चाहिए। ऐसा करने से तिजोरी में धन ठहरने लग जाएगा। अपने पर्स में एक लाल कपड़े में फिटकरी को बांध कर रख लें।
हर पंद्रह दिन में फिटकरी को बदलें। ऐसा करने से आपके पास में हमेशा धन बना रहेगा। धन प्राप्त करने के लिए आप अपनी तिजोरी में एक हल्दी की गांठ हल्दी से दूर करें। जीवन की हर बाधा को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें और रोज उसकी पूजा करें। ऐसा करने से आपको लाभ जरूर मिलेगा। यदि आपको जीवन में बरकत चाहिए तो आपको एक कांच की शीशी में नमक और लौंग साथ में रखना चाहिए। ऐसा करने से धन की आवक शुरू हो जाएगी। नियमित शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी को गुड़हल का फूल अर्पित करें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक दशा सुधरने लग जाएगी। धन की कमी को दूर करने के लिए आपको अपने पर्स में एक चांदी का सिक्का जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से धन कमाने के नए अवसर भी प्राप्त होते हैं। यदि पति का प्रमोशन रुका हुआ है या फिर सैलरी कम है तो पति की तरक्की के लिए हर पत्नी को नियमित तुलसी में जल चढ़ाना चाहिए और तीन बार तुलसी की परिक्रमा करनी चाहिए। हर शुक्रवार को वैभव लक्ष्मी का व्रत रखने से भी आपको बहुत लाभ मिलेगा। देवी का यह स्वरूप आपके जीवन में वैभव और ऐश्वर्य लेकर आएगा। धनवान बनना चाहते हैं तो नियमित 108 बार कुबेर जी के मंत्र का जाप जरूरी करें।